अगर आपने अभी तक ब्रिच करन्या को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और साथ में ही घंटी के निशान को दबाएं। दोस्तों, घर के वास्तो दोश को दूर करने के लिए हमारे शास्त्रों में कई तरहा के उपाय बताए गए हैं। वास्तो शास्त्र के अनुसार घर में कई तरहा के पेड़ पॉधे लगाये जाती हैं। जिससे घर की नाकार आतमक उरजा को दूर करने में मदद मिलती है। वास्तो शास्त्र में पौधे लगानी की एक दिशा होती है और अगर पौधे को सही दिशा में लगाये जाए तो घर में सुख और स्मृधी बनी रहती है वहीं गलत दिशा में लगाया जाए तो इसका नुक्सान भी हो सकता है घर में मनी प्लांट के पौधे को उत्तर पुर्व की दिशा में नहीं रखना चाहिए इससे घर में संबंधा दूर भागती है साथी पारिवारिक रिष्टों में खटास पैदा होती है मनी प्लांट के बेलों को जमीन में वैलाने के बजाए किसी दिवार का सहारा देकर उपर की और जड़ाना चाहिए अगर इनकी बेल जमीन में फैली होगी तो धन प्राप्ती की जगां पैसों का नुकसान होगा मनी प्लांट को लगाते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि कभी भी उसकी पतियां सूखने ना पाए समय समय पर पानी ज़रूर डालते रहना चाहिए मनी प्लांट के पौधे को घर के बाहर लगाने के बज़ाए घर के अंदर लगाना शुब माना जाता है घर के अंदर मनी प्लांट के पौधे को गमले या काच की बोतल में लगा सकते है घर के दक्षिन पूर्व की दिशा को भगवान गनीश जी की दिशा माना चाता है इसलिए घर में मने प्लांट को दक्षिन पूर्व दिशा में लगाएं इस से हमेशा सुख और स्मृध्धी मिलती है और घर में लक्षमी माता की कृपा मिलती है इस पौधे को आप कहीं भी घर के अंदर या फिर अपनी बालकनी में भी रख सकते हैं इन पौधों को जादा पानी की भी जरूरत नहीं होती लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप इसकी देख रख करना बंद कर दें अगर इन पर सही तरह से ध्यान दिया जाएं तो ये घर की शोभा को और बढ़ा देते हैं दोस्तों इन्हें कभी भी जमीन पर ना पैलने दें जी हाँ दोस्तों अगर आपके घर में मनी प्लांट का पौधा है तो इस बात का जरूर ध्यान रखें कि उसकी बेलों को जमीन पर ना फैलने दें जमीन पर बेल फैलने से घर में नाकारातमक उर्जा का प्रभाव परता है इन्हें कभी भी मुर्जाने ना दे रोजाना मनी प्लांट को पानी दें क्योंकि मनी प्लांट के पत्तों का मुर्जाना या सफेद हो जाना अशुब माना जाता है बोतल या फिर फ्लार पोट में आप इस पोधे को लगाएं हैं लेकिन मनी प्लांटे कैसा पौधा है मनी प्लांट को आप घर के बाहर यानि के भगीचे में लगाने की बजाएं इसे आप घर के अंदर भी लगा सकते हैं क्योंकि घर के अंदर लगाना शुभ माना जाता है दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंस में जरूर ब कुने